को वा गुरुर्यो हे हितोपदेष्टा शिष्यस्तु को यो गुरु भक्त को दीर्घ रोगो भव है साधो किम औषधम तस्य विचार एव। आदि शंकराचार्य जी कहते हैं, गुरु कौन है? गुरु वो नहीं जो तुम्हें आध्यात्मिक ज्ञान दे, गुरु केवल वो नहीं जो धर्म का ज्ञान दे, गुरु केवल वो नहीं जो गेरुए वस्त्र धारण करे। अरे गुरु तो वो है जो तुम्हारे हित की बात करे, तुम्हें हित का उपदेश करे। और शिष्य कौन है? शिष्य वही है जिसे अपने गुरु की बातों पर अटूट श्रद्धा है। फिर पूछते हैं कि इस संसार में सबसे बड़ा रोग, सबसे बड़ी बीमारी क्या है? हे साधु, बार बार जन्म लेना। और उसकी औषधि क्या है? भगवान के नाम का सुमिरन करना, केवल वो ही उसकी औषधि है। आज हम सब बात करने वाले हैं गुरु ग्रह के मार्गी होने पर। वक्री हुए थे तो मैंने आपको बताया कि आपकी राशि पर क्या प्रभाव देंगे, और आज बताने जा रही हूं कि गुरु ग्रह वापस से उनकी वक्री दृष्टि समाप्त होगी तो अब मार्गी होकर के आपकी राशि में क्या प्रभाव देंगे। गुरु ही वो ग्रह हैं जो हमें अपने जीवन में धर्म का बोध कराते हैं, ज्ञान का बोध कराते हैं, सुख साधन, ऐश्वर्य, धन संपत्ति, नाम सम्मान, सब कुछ जो भी अच्छा है वो जुपिटर यानी गुरु देते हैं। जब वक्री हो गए तो बहुत से लोगों की मानहानि हुई, जब वक्री हो गए तो बहुत से लोगों की संपत्तियां चली गईं। अब जब मार्गी हुए हैं तो आपकी राशि में क्या देंगे, आज वो ही जानेंगे। गुरु जो है 4 सितंबर को वक्री हुए थे और 31 दिसंबर रविवार के दिन सुबह के 8:09 को ये मार्गी हो जाएंगे। गुरु अच्छे हों, जीवन में एक अच्छा सदगुरु हमें प्राप्त होता है जो हमारा मार्गदर्शन करता है। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु ग्रह का मार्गी राशिफल। Let's get started. ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको अपनी जन्म कुंडली अनुसार अपनी चंद्र राशि पता नहीं है तो नाम राशि से भी आप इस राशिफल को देख सकते हैं। ये जो राशिफल है, जो भी मुझे भगवान के द्वारा इंट्यूशन प्राप्त होती है, आभास होता है, वो मैं उसके माध्यम से आपको बताने वाली हूँ। और मुझे पूरा विश्वास है कि कोई ना कोई मैसेज इस राशिफल में आपके लिए जरूर होगा जो आपको आपके आने वाले वक्त के लिए गाइडेंस देगा। आप सभी भक्तों के ग्रहों को शांत करने के लिए हम 31 दिसंबर को एक नवग्रह शांति महायज्ञ का आयोजन कर रहे हैं।
जो लोग भी दिल्ली में हैं, उसके आसपास हैं या दिल्ली आ सकते हैं तो आकर के स्वयं अपने नाम से, अपने हाथों से आप आहुति उस यज्ञ में प्रदान करें। जो नहीं आ सकते हैं तो वो अपना नाम और गोत्र, अपने परिवार के मुखिया का नाम लिख करके हमारा जो व्हाट्सएप नंबर आ रहा है उस पर भेजें। यज्ञ होगा, यज्ञ के बाद भंडारा होगा और भंडारे के बाद नवग्रह शांति की कथा की जाएगी। उसके मुख्य यजमान बनना चाहें या आयोजन में आप सहयोग देना चाहें तो बिल्कुल आप दे सकते हैं, वरना हमारी तरफ से इसमें कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता है। ये 7वां महायज्ञ हम करने जा रहे हैं और बहुत से लोग इसमें अपने नाम से आहुति दे करके जो घर बैठे हैं या स्वयं सम्मिलित होते हैं अपने ग्रहों की शांति कर रहे हैं। पहली बार पूरे विश्व में नवग्रह शांति की कथा पढ़ी जाएगी। मैं स्वयं उस कथा को करूंगी। कहते हैं जो लोग भी नौग्रह देवताओं की कथा को श्रवण करता है उनके सभी दोष समाप्त होते हैं। जन्म कुंडली में कितने भी विकट ग्रह बैठे हों, बुरे से बुरे हों, नीच से नीच हों, सभी शुभ में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इस कथा को स्वयं आकर के जरूर सुने, इसके मुख्य यजमान बने। नहीं आ सकते हैं तो यूट्यूब के माध्यम से इसे जरूर सुनिएगा। कर्क राशि वालों, आपका जो ये जो समय है जहां बृहस्पति वक्री होकर के अब मार्गी होंगी 31 दिसंबर को, ये आपके लिए बहुत एक चेंज लेकर के आ रहा है। जो सिचुएशंस आपके लिए बहुत नेगेटिव थी वो सारी सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव होने वाली हैं। कुछ लोग जो आपके प्रति नेगेटिव थे वो भी लोग अब आपके लिए पॉजिटिव होने वाले हैं। जिन चीज़ों में आपको फेलियर देखने को मिल रहा था उन्हीं चीज़ों में अब आपको अच्छा आउटकम आने को मिलेगा। इस समय में आपको जैसी बृहस्पति ठीक होंगे, खुलेंगे, उनकी दृष्टि अच्छी होगी तो आपके साथ बहुत सारे लोग जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपका बिल्कुल जैसे कहते हैं लोगों का पर्सपेक्टिव आपके प्रति बहुत चेंज होने वाला है। आपके बारे में लोग जो सोचते थे, जो समझते थे, वो बिल्कुल कंप्लीटली चेंज हो जाएगी। इमेज कहूँ, जैसे कहते हैं ना, बहुत से लोग इमेज क्रिएट करना चाहते हैं, ब्रांड क्रिएट करना चाहते हैं, अपनी कंपनी क्रिएट करना चाहते हैं। जो लोगों को एक इमेज दिखे वो इमेज आपकी बदलने वाली है। तो वो इमेज अच्छी हो जाएगी। जहां लोग आपको बहुत नेगेटिव समझ रहे थे वो आपको अच्छी लाइमलाइट में देखेंगे। कुछ लोग तो मुझे अच्छी पोस्ट पे, जैसे CEO जैसी या GM जैसी कोई अच्छी पोस्ट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, या डायरेक्टर वगैरह भी आप बन सकते हैं। कोई अच्छी पोस्ट पे आप पहुंचेंगे जहां एकदम लोगों का बर्ताव आपकी तरफ बदल जाएगा। तो जो लोग आपके पीछे चुगली करते थे, जो आपकी इमेज खराब करने की कोशिश करते थे, जो लोग आपके लिए गलत प्लॉटिंग कर रहे थे, वो सारी चीज़ें चेंज होने वाली। तो ये समय जो आएगा प्रभु का आपके लिए बहुत अच्छा है। हाँ, थोड़े बहुत तो परेशान आप देखो, ऊपर उठोगे, सक्सेस पाओगे, कुछ अच्छा पाओगे, चार लोगों के बीच में अच्छे लगोगे तो दो चार को बुरे भी लगोगे, लेकिन वो आप संभाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपकी जीत होती हुई, लोग आपको सम्मान देते हुए, आपकी फैमिली में आपका रुतबा बढ़ते हुए, ये सारी चीज़ें मैं देख पा रही हूँ। कुछ चीज़ों का आप अगर वेट कर रहे हो कि ये अपॉर्चुनिटी कब आएगी, ये काम मेरा कब बनेगा, कब बनेगा, तो उस दिसंबर के बाद आप उसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। उसके अंदर भी आपको चॉइस मिलेगी, कहीं ना कहीं दो चॉइसेस आपको मिलती दिखाई दे रही, चाहे वो लव लाइफ है आपकी, चाहे आपकी करियर की लाइफ है, जॉब लाइफ है या बिजनेस हो, कहीं ना कहीं दो चीज़ों को ऑप्शन आपको मिलेगा। तो ये आपके ऊपर है कि अब आपने कौन सा ऑप्शन चूज करना है, किस तरीके से अपनी लाइफ को आपने आगे लेके जाना है, लेकिन ऑप्शन आपको ज़रूर मिलेगा और आप उस ऑप्शन पे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। बिल्कुल आपको पता होगा क्या करना है और एकदम करोगे और बहुत सटीक करोगे, बहुत अच्छा करोगे तो उससे एकदम आगे बढ़ जाओगे।
gurumaa को प्रणाम। मैं 4 हफ्ते पहले यहाँ आया था। मेरी कुछ समस्याएं थी जिससे मैं और मेरा परिवार बहुत परेशान था। सबसे ज़्यादा समस्या मेरे बेटे के बारे में थी, उसके कैरियर की थी और उसकी शादी की थी। जब मैं यहाँ पे आया, माँ में जो नारियल और चुन्नी दी थी माँ ने, तो पहले दिन से ही ऐसा शांति और उसका काम में भी बरकत और जो उसकी प्रॉब्लम थी उसमें बहुत आराम होता चला गया। उसके बाद मैंने अपने छोटे बेटे के लिए भी gurumaa को बताया तो उन्होंने भी नारियल और 1.25 मीटर कपड़ा मंगवाया, तो उसमें भी मुझे चेंज होता हुआ दिखाई दिया। मेरे बेटे में भी उसको अच्छा फील हुआ। तो मुझे नहीं पता वो 1.25 मीटर लाल कपड़े में और नारियल में क्या माँ शक्ति देती है कि काम जैसे ही उसको पीते हैं, खाते हैं, जो माँ कहती है वो करते हैं। और उसके मेरा तो काम हो गया। मैं gurumaa को हमेशा साधुवाद, उसके चरणों में स्पर्श रहेगा मेरा कि माँ जैसा मेरा काम हुआ वैसा सबका काम हो। जय माता दी।
कुछ लोग जो हैं वो अपनी माता से क्लोज होते मुझे दिखाई दे रहे हैं। इस समय में आपकी माता के साथ जो अनबन चल रही थी, माता के साथ जो अच्छा भाव नहीं था, या लेडीज़ के साथ थोड़ा अच्छा भाव नहीं आ पा रहा था, आपको लोग गलत समझ रहे थे, या आपकी जो फेमिनिन साइड है वो बाहर नहीं आ पा रही थी। फेमिनिन साइड से मेरा मतलब है कि जो आपके अंदर जो प्रेम भावना है, आपके अंदर जो लोगों के प्रति जो करुणा का भाव है, वो लोग नहीं देख पा रहे थे, अब लोग उसे देख पाएंगे। तो एक बहुत अच्छा समय है। सोशल मीडिया में जितने भी लोग हैं उनके लिए तो बेस्ट टाइम है। गुरु की दृष्टि खुलते ही तो बस बल्ले बल्ले है। आपको, आपकी उन्नति को कोई नहीं रोक सकता, आपको चमकने से कोई नहीं रोक सकता। बहुत से लोग आपसे जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपकी पूरी, अगर मैं जो भी रीडिंग कर रही हूँ, जो भी मैं देख पा रही हूँ, उससे ऐसा ही लग रहा है जैसे बहुत से लोग आपके आसपास बने हुए हैं और सब आप पे दृष्टि बनाए हुए थे, लेकिन अब उनकी दृष्टि बदलेगी और इतने लोग आपके साथ जुड़ेंगे आप सोच भी नहीं सकते थे। और सब आपकी करुणा को देखेंगे, आपके अच्छे मन को देखेंगे, वो चीज़ दिखाई दे रही है। आप बहुत से लोगों के लिए एक प्रेरणादायक भी हो सकते हो, खासकर अगर म्यूजिक से कनेक्टेड आपका कुछ भी है, आप गाते हैं या आप म्यूज़िक में इंटरेस्ट लेते हैं, कुछ भी ऐसा जहां म्यूज़िक से आपका कनेक्शन है, तो आपको बहुत लाभ होगा। उसके ज़रिए भी बहुत नए नए लोगों से आप मिल सकते हैं।
अगर ऐसा कुछ नहीं है कि प्रोफेशनली आप म्यूज़िक से कनेक्टेड हैं, तो पर्सनली आप म्यूज़िक सुनना शुरू करेंगे और ऐसे म्यूज़िक का एक रूटीन बनाएंगे कि हमें ये सुनना ही सुनना है, इतने बजे सुनना है और ये चीज़ हमें सुननी है। उससे भी आपके अंदर काफ़ी हीलिंग होगी, पॉजिटिवनेस आएगी, ऐसा दिखाई दे रहा है। फ्लूट म्यूज़िक की तरफ भी कुछ लोग इंटरेस्टेड हो सकते हैं, सीख भी सकते हैं या सुन भी सकते हैं। कोई चीज़ आपसे गुम गई थी, वो चीज़ आपको अचानक से मिल जाएगी बृहस्पति के ठीक होते ही। कुछ लोगों का पेट गुम गया था या फिर कुछ लोगों का पेट जो है वो उनसे दूर चला गया था, तो आप दूसरा पेट भी अडॉप्ट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा आपके लिए समय है, इसका लाभ उठाइएगा। किसी भी प्रकार की समस्या अगर आपके जीवन में चल रही है, बिल्कुल निराश ना हो, परेशान ना हो, आपकी gurumaa सदैव आपके साथ हैं। हम निःशुल्क जन्म कुंडली परामर्श देते हैं। हर गुरुवार को सिद्ध दरबार लगाया जाता है, तो वहां आकर के आप निःशुल्क अपनी जन्म कुंडली मुझे दिखा सकते हैं, या अगर जन्म कुंडली नहीं है तो चेहरा देख करके भी हम उपाय करते हैं, फेस रीडिंग से जन्म कुंडली बनाते हैं। और अगर आपको केवल कोई समस्या है तो उसके लिए जो भी मैंने इतने सालों में सिद्धि प्राप्त की है उसके द्वारा आपको नारियल मंत्र सिद्ध करके देती हूँ। उसके प्रयोग से भगवान की ऐसी कृपा है, दरबार की ऐसी महिमा है कि जो भी आता है 11 बार में उसकी इच्छाएं जरूर पूरी होती हैं। तो एक नारियल 1.25 मीटर लाल कपड़े में बांध करके लाएं और भगवान शनिदेव की कृपा अपने साथ ले जाएं। आप सभी को आशीर्वाद देते हैं, आपके लिए समय बहुत सुखद हो, बहुत आनंददायक हो, ऐसी मैं प्रार्थना करती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।